hello doston, स्वागत है आप सभी का be helper यूट्यूब चैनल पे। अगर आप झारखंड के रहने वाले हैं और आपने e shramcard बनवा लिए हैं तो क्या आपको स्कॉलरशिप मिलेगी? क्या आपको फ्यूचर में गवर्नमेंट जॉब में कोई परेशानी होगी या आपको किसी और प्रकार की प्रॉब्लम हो सकती है अगर आप स्टूडेंट हैं और आपने e shramcard बनवा लिए हैं इस बात को लेकर? तो इस वीडियो में मैं आपका सारा कन्फ्यूजन क्लियर कर दूंगा, क्योंकि आप लोग बहुत जगह ये सुन रहे हैं कि जिन जिन लोगों ने e shramcard बनवाया है उन लोगों का स्कॉलरशिप नहीं मिलेगा, क्योंकि ई श्रम का मतलब होता है श्रमिक और ये श्रमिक के लिए बनाया जाता है। लेकिन दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा कि e shramcard किन किन लोगों के लिए है और इसमें अगर स्टूडेंट बनवाता है तो उसे कौन सा occupation चूज करना चाहिए, चुनना चाहिए, ये भी मैं आपको इसी वीडियो में बता दूंगा। तो चलिए ज़्यादा समय को व्यर्थ न करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप झारखंड के रहने वाले हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को हो सके तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि e shramcard किन किन लोगों का बन रहा है और कौन कौन लोग e shramcard के लिए एलिजिबल है। तो सबसे पहले हम आपको e shramcard का जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसमें आते हैं, आपको लेकर चलते हैं। तो देखिए ये ई श्रम जो कार्ड जहां से बनता है ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर साफ तौर पे लिखा गया है e shramcard जो है वो 16 से लेकर 59 उनसठ साल के व्यक्ति बनवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों जो श्रमिक की कैटेगरी जो आती है वो 18 प्लस आती है। श्रमिक का कैटेगरी 18 प्लस होती है, लेकिन यहाँ पर 16 साल का भी ऑप्शन दिया हुआ है, जिससे यह साफ हो जाता है कि e shramcard को स्टूडेंट भी बनवा सकते हैं। तो इसे कोई भी स्टूडेंट बनवा सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको जो इसका occupation है वो दूसरा चूज करना होगा, चुनना होगा। अगर आपने पहले से e shramcard बनवा लिए हैं तो आप अपना occupation बदल भी सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि आपका जो occupation है वो कौन सा रहना चाहिए अगर आप e shramcard बनवा रहे हैं तो। तो सबसे पहले आप यहाँ पर नीचे में देखिएगा तो यहाँ पर क्लिक here लिखा हुआ है। यहाँ पर क्लिक here पे आपको जैसे ही क्लिक करना है तो यहाँ पर क्लिक here पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक here पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। जो पीडीएफ डाउनलोड होगा दोस्तों उसमें काफ़ी सारा occupation दिया हुआ है, एग्रीकल्चर से दिया हुआ है, बहुत सारा सेक्टर से दिया हुआ है। तो आपको सीधे अपने फ़ोन को स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। नीचे में आप यहाँ पर देखिएगा आपका यहाँ पर एजुकेशन भी एक कैटेगरी दिया हुआ है। तो यहाँ पर आप एजुकेशन में देख रहे हैं कि यहाँ पर साफ तौर पे लिखा हुआ है, अगर आप एजुकेटर है, ट्यूटर है, होम ट्यूशन पढ़ाते हैं, अपना कोचिंग सेंटर चलाते हैं या पढ़ाई के साथ साथ आप इन प्रकार का काम करते हैं तो आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट के लिए यही ऑप्शन बेस्ट होता है, आप इसे सेलेक्ट कर ले। और अगर आपने occupation कुछ दूसरा सेलेक्ट करके रखा है पहले से, e shramcard बनवा लिए हैं तो आप इसे एडिट कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये जो e shramcard है ये स्टूडेंट के लिए भी है, क्योंकि सरकार जो है, गवर्नमेंट जो है, ये पता लग करना चाहती है कि हमारे देश में कितने लोग बेरोजगार हैं, जिन लोगों के पास कुछ ना कुछ स्किल है वो सब कितने लोग बेरोजगार हैं, इसलिए आपको e shram card बनवाने के लिए कहा जा रहा है। तो आप e shram card अगर बनवाइएगा तो आपका जो डाटा है वो सरकार के पास रहेगी कि कितने लोगों के पास स्किल है और कितने लोग बेरोजगार है, ये डाटा सरकार के पास रहेगी, जिससे सरकार आपको जॉब दिलवा सके, इसलिए e shram card बनवाया जा रहा है। और रही बात दोस्तों आपका स्कॉलरशिप आने का, तो वो हंड्रेड परसेंट आएगी e shram card से। आपका कोई भी स्कॉलरशिप रुकने वाली नहीं है, आपका कोई भी जो फ्यूचर में अगर sarkari job लगता है वो रुकने वाला नहीं है, किसी भी चीज़ों में कोई परेशानी होने वाली नहीं है। जो भी लोग कह रहे हैं कि स्टूडेंट को e shram card नहीं बनवाना चाहिए, आप बेफिक्र होकर e shram card बनवा सकते हैं, इससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। तो दोस्तों I hope कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को प्रेस कर देना है और इससे अपने दोस्तों पे भी शेयर करना है। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।